Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 22 MBBS admission की लास्ट डेट एक दिन और एक्सटेंड हो चुकी है, यानी ये 29 दिसंबर 22 है। ये एमसीसी व स्टेट counseling दोनों की MBBS course के admission की क्लोजिंग डेट है। अब काफी सारे स्टूडेंट का ये डाउट है कि क्लोजिंग डेट के बाद भी क्या MBBS के लिए vacant सीट्स रहती हैं? अगर ये vacant seat रहती हैं तो इनका क्या होता है? क्या इन पर क्लोजिंग डेट के बाद भी admission होता है? तो मैं आपको बता दूं कि क्लोजिंग डेट के बाद किसी किसी स्टेट में MBBS की एक दो seat वैकेंट रह जाती हैं, मगर उन पर admission नहीं होता है, क्योंकि क्लोजिंग डेट के बाद एनएमसी को कॉलेज द्वारा एडमिटेड स्टूडेंट की लिस्ट भेज दी जाती है और वो क्लोजिंग डेट तक की लिस्ट होती है। और एडमिटेड कैंडिडेट की ज्वाइनिंग एमसीसी द्वारा डेवलप्ड एक सॉफ्टवेयर में की जाती है, इसलिए क्लोजिंग डेट के बाद admission संभव नहीं है। government medical college की सीट्स स्टेट counseling अथॉरिटी द्वारा फिल की जाती हैं, मगर private कॉलेज की सीट्स stray vacancy round में कॉलेज के पास चली जाती हैं और वो कॉलेज अपने स्तर पर इन सीट्स को फिल करते हैं। अगर क्लोजिंग डेट से पहले ही इन सीट्स को फिल करना होता है। एक बार हम नीट 22 की counseling की कट ऑफ पर नजर डालें तो ये जनरल ओबीसी की 596 और ईडब्ल्यूएस की 595 रही है, जो कि हमने स्टार्टिंग में ही प्रेडिक्ट कर दी थी, यानी कि हमारी एक्सपेक्टेड कट ऑफ बिल्कुल एक्यूरेट ही गई है, क्योंकि हम शुरू से ही 595 कट ऑफ बताते आ रहे हैं। इस बार स्टूडेंट का झुकाव private medical कॉलेजेस की तरफ बिल्कुल नहीं था, क्योंकि इसका रीजन ये था कि एक तो सेवंथ मई को एग्जाम होने वाली है, यानी कि नीट 23 के एग्जाम के लिए काफी कम समय बचा है। दूसरा, private कॉलेजेस की fees इतनी ज्यादा है कि हर स्टूडेंट इसको अफोर्ड नहीं कर सकता। मीडियम जो कैंडिडेट पहले private कॉलेजेस की fees को अफोर्ड कर लेते थे, कहीं लोन वगैरह से करके admission ले लेते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि fees इतनी ज्यादा हो गई कि स्टूडेंट की रेंज से बाहर चली गई, जिसके कारण private medical college की कट ऑफ काफी कम रही और लास्ट राउंड तक भी सीटें इसमें MBBS की भी वैकेंट रही हैं। अब नीट 22 के MBBS admission तो 29 दिसंबर को क्लोज हो जाएंगे, मगर bds और बीएससी नर्सिंग के admission की लास्ट डेट 14 जनवरी 23 है। तो जिनको bds में admission लेना है वो एमसीसी और स्टेट की counseling करवा के admission ले सकते हैं। जिन कैंडिडेट्स का नीट 22 में MBBS में admission हो गया है वो अपना ठीक से MBBS करें, मेहनत करें, क्योंकि 27 में उनको नेक्स्ट एग्जाम देना है। जिन स्टूडेंट का नीट 22 में admission नहीं हो पाया है वो अभी निराश ना हो, क्योंकि सेवन्थ ऑफ मई 23 को नीट का एग्जाम है। आप अपने आप को बेहतर साबित कर सकते हैं। अच्छी मेहनत करें, आप जरूर सफल होंगे। Best of luck.